समुद्र में पाए जाने वाले प्रवाल को जब 21 दिनों तक गुलाब जल की भावना देकर खरल में घोटा जाता है, तत्पश्चात प्रवाल पिष्टी का निर्माण होता है। प्रवाल, जिसे आप सामान्य भाषा में मूंगा कहकर भी उच्चारित करते हैं, प्रवाल पिष्टी के रूप में बहुत ही उत्तम आयुर्वेदिक औषधि के रूप में परिवर्तित हो जाता है। शरीर में मौजूद किसी भी प्रकार की अतिरिक्त उष्मा या फिर पित्त संबंधी विकार इसके अकेले या अन्य औषधियों के मेल से बड़ी ही आसानी से दूर हो जाते हैं। इसके अलावा बहुत ही उत्तम कैल्शियम का यह स्रोत है, हड्डियों को मजबूती प्रदान करता है। जोड़ों के दर्द, गठिया बा आदि अन्य वात रोगों में भी इसका प्रयोग सामान्यतः किया जाता है। इसके अलावा महिलाओं व पुरुषों से संबंधित विभिन्न प्रकार की शारीरिक और मानसिक विकारों को दूर करने के लिए प्रवाल पिष्टी का प्रयोग होता चला आ रहा है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रवाल पिष्टी के विषय में कुछ बेहद ही रोचक जानकारी देने वाला हूं और इसके विषय में कुछ बेहद ही प्रभावशाली प्रयोगों से आपको परिचित करवाऊंगा। तो वीडियो अंत तक अवश्य देखिएगा। आप हर किसी के लिए कुछ ना कुछ इस वीडियो में बहुत ही रोचक, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी रहने वाली है। तो बिना देर के प्रारंभ करते हैं। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को सूचित कर देना चाहूंगा कि यह जानकारी केवल और केवल आपके ज्ञानवर्धन हेतु है। इसका प्रयोग कर स्वयं से चिकित्सा करने की बजाय आपको किसी अच्छे आयुर्वेदिक चिकित्सक से संपर्क कर उनके निर्देशानुसार अपने रोग के अनुसार औषधि का प्रयोग करना चाहिए। प्रवाल पिष्टी आयुर्वेद ग्रंथों में वर्णित एक शास्त्रीय औषधि है। रस में मधुर व अम्ल, वात व विशेष तौर पर पित्त दोषों को दूर करने वाली, साथ ही साथ शुक्र व कांतिवर्धक होने के साथ साथ अपने प्रसादन और सौम्य गुणों के चलते जानी जाती है। इसका प्रयोग मुख्यतः पित्त विकारों को दूर करने के लिए किया जाता है, परंतु कैल्शियम का बहुत ही उत्तम स्रोत होने के चलते हड्डियों की कमजोरी जैसी अवस्था में इसका प्रयोग सामान्यतः किया जाता है। इसके अलावा बुखार, खांसी, छाती से संबंधित विकार, विभिन्न प्रकार की मानसिक समस्याएं जैसे नींद की कमी, बेकार की घबराहट, बेचैनी का बने रहना, बेहोशी, सिर दर्द, कुछ भी उल्टा सीधा बोलते रहना या बड़बड़ाते रहना, चक्कर का आ जाना, इसके अलावा दिल का घबराना, धड़कन का बढ़ जाना, हृदय संबंधी विभिन्न प्रकार के विकार, चेहरे की निस्तेजता, उसका काला पड़ जाना या फिर बेजान नजर आना। इसके अलावा पाचन तंत्र संबंधी विभिन्न प्रकार की समस्याएं, गैस, एसिडिटी, उल्टी या उल्टी की इच्छा बने रहना, आंखों के सामने अंधेरा छा जाना, जलन की अनुभूति आंखों में होना या फिर लालिमा का बने रहना, हाथ पैरों में जलन या फिर शरीर के अन्य किसी अंग में जलन की अनुभूति होना, मलमूत्र का त्याग करते समय जलन की अनुभूति होना, शरीर में कहीं से भी होने वाला अनैच्छिक रूप से रक्तस्राव या फिर महिलाओं व पुरुषों में पित्त अधिकता के चलते उत्पन्न धात संबंधी विकार, गलतियों के चलते उत्पन्न विभिन्न प्रकार की पौरुष दौर्बल्यता, वीर्य का अत्यधिक पतलापन जैसी समस्याओं में बहुत ही उत्तम लाभ प्रवाल पिष्टी उचित अनुपान के साथ दर्शाती है और वह भी अत्यंत शीघ्रता के साथ। जी हाँ, केवल उचित अनुपान प्रयोग कर आप यह सभी लाभ मात्र प्रवाल पिष्टी से प्राप्त कर सकते हैं। जिन लोगों को बहुत अधिक नींद ना आने की शिकायत हो, हमेशा दिमाग में कुछ उल्टा सीधा चलता रहता हो या विभिन्न प्रकार के मानसिक विकारों से कोई ग्रस्त हो, तो ऐसी अवस्था में गिलोय घनसत्व सारस्वतारिष्ट के साथ मिलाकर प्रवाल पिष्टी का प्रयोग बहुत ही उत्तम लाभ दर्शाता है। इतना उत्तम लाभ इससे प्राप्त होता है, कई बार स्वर्ण युक्त औषधियों से भी इतना अच्छा लाभ नहीं प्राप्त हो पाता। इसके अलावा हड्डियों की कमजोरी, जोड़ों का दर्द, गठिया आदि से छुटकारा प्राप्त करने के लिए शहद या अन्य सहायक औषधियों के साथ इसका प्रयोग सामान्यतः करवाया जाता है। यहाँ तक कि बच्चों के दांत निकलने में जब समस्या उत्पन्न होती है, दांत देरी से निकलते हैं या फिर उनकी हड्डियाँ कमज़ोर नरम बनी रहती हैं, तब भी प्रवाल पिष्टी का प्रयोग आमतौर पर होता है। इन सब के अलावा बुखार आदि की अवस्था में त्रिभुवन कीर्ति रस, गोदंती भस्म आदि के साथ प्रवाल पिष्टी का प्रयोग शीघ्र लाभ दर्शाता है। पुराना बुखार और बुखार के चलते बहुत अधिक कमजोरी का बने रहना जैसी समस्याओं से यह छुटकारा प्रदान करने का कार्य करता है। वहीं शरीर में मौजूद अत्यधिक ऊष्मा, किसी भी कारण के चलते शरीर में मौजूद अतिरिक्त ऊष्मा जब समस्या का कारण बन जाती है, अन्य रोगों को यह उपद्रवित करने लग जाती है, तब ऐसी अवस्था में अन्य शीतल औषधियों के साथ प्रवाल पिष्टी का प्रयोग बहुत ही उत्तम लाभ दर्शाता है। और ऐसी अवस्था में मेरा सबसे प्रिय योग है गुलकंद के साथ प्रवाल पिष्टी का प्रयोग करवाना। न केवल पाचन तंत्र संबंधी अतिरिक्त ऊष्मा को यह दूर करता है, कब्ज की समस्या से छुटकारा दिलाता है, बल्कि शरीर में मौजूद हर प्रकार के पित्त विकारों में यह लाभ दर्शाने वाला योग है। बहुत ही प्रभावशाली तरीके से यह रोगों को दूर करने का कार्य करता है। यहाँ तक कि अत्यधिक पसीना आना, ऐसी अवस्था में भी इस नुस्खे का प्रयोग किया जा सकता है। वहीं चेहरे की निस्तेजता, त्वचा का काला पड़ जाना, कांति व ओज का अभाव चेहरे पर नजर आना, ऐसी अवस्था में गिलोय सत्व के साथ प्रवाल पिष्टी मिलाकर प्रयोग करवाना लाभ प्रदान करता है। वहीं विभिन्न प्रकार के मूत्र विकार जैसे पेशाब की जलन या फिर रुकावट की अनुभूति होना, पेशाब करते समय दर्द या खून का आना, ऐसी अवस्था में चंद्र प्रभावटी और शिलाजीत आदि के साथ प्रवाल पिष्टी का प्रयोग बहुत ही उत्तम लाभ प्रदान करता है। इन सब के अलावा गैस, एसिडिटी, बहुत अधिक जलन की अनुभूति होना, ऐसी अवस्था में कामदूदा रस और प्रवाल पिष्टी का संयोग अमृत के समान कार्य करता है। वहीं वीर्य का अत्यधिक पतलापन, शुक्र स्थान पे मौजूद अतिरिक्त ऊष्मा और इसी कारण मौजूद धात जैसी समस्या, ऐसी अवस्था में प्रवाल पिष्टी, चंद्रप्रभावटी और चंदनासव, इन सभी का संयोग बहुत ही अच्छा लाभ प्रदान करता है। पुराने से पुराने रोगी भी मैंने इस सामान्य से सहयोग से ठीक होते हुए देखे हैं। वहीं शरीर के किसी भी अंग में होने वाला है प्राकृतिक रक्तस्राव, ऐसी अवस्था में प्रवाल पिष्टी का प्रयोग बहुत ही लाभदायक रहता है। पुराने से पुराने रक्त पित्त की अवस्था में ये लाभ प्रदान करने का कार्य करता है। इन सब के अलावा छाती से संबंधित विभिन्न प्रकार के विकारों में भी प्रवाल पिष्टी का प्रयोग किया जाता है। परंतु जैसा आप सभी लोग अच्छी प्रकार से जानते हैं कि छाती से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या का ना तो मैं इलाज करता हूँ, ना ही कोई सलाह देता हूँ, तो इस विषय में अधिक आपको मैं कुछ बता नहीं पाऊंगा। जहां तक बात है इसकी प्रयोग विधि और मात्रा की, तो उचित अनुपान के साथ एक से दो रत्ती की मात्रा में भोजन के पश्चात इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, प्रवाल पिष्टी सौम्य होते हुए भी विभिन्न रोगों में शीघ्रता से लाभ दिखाने का कार्य करती है और इस, इसी गुण के चलते यह जग प्रसिद्ध है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव अपने सवाल मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आज्ञा चाहता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।